आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न अपने विशिष्ट क्षेत्र से ठीक तरह से मिला हुआ है? आपको नीचे गए विकल्पों में से यह बताना है कि कौन सा विकल्प अपने विशिष्ट क्षेत्र से ठीक तरीके से वह मिला हुआ है। विकल्प हैं, क्या आप अपने विद्यार्थियों को उनकी मूल्यांकन गणित की उपलब्धि के आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं? मतलब जो आपके विद्यार्थी हैं, जो आपके बच्चे हैं, क्या आप उनको गणित में जो उन्हें अंक मिले हैं उसके आधार पर क्या आप उनको वर्गीकृत मतलब मूल्यांकन आप उनका कर सकते हैं? तो यह सच नहीं है क्योंकि हम ग्रेडिंग दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हम ग्रेडिंग दे रहे हैं इसलिए यह मुमकिन नहीं है। फिर है, पिछली रात दूरदर्शन पर दिखाए गए सृजनशील क्रिकेट मैच में निर्णायक क्षण कौन सा था? मतलब जो कल रात को क्रिकेट का मैच चल रहा था उसमें पॉइंट बनाना, मतलब जो एक निर्णायक क्षण, जो एक टर्निंग पॉइंट था वो कौन सा था? तो यह भी सच नहीं है क्योंकि इसमें हम कुछ नया नहीं बनाने वाले, जो ये मैच है उसको हम याद कर कर कुछ नया बनाने वाले नहीं हैं। अगला विकल्प है, जड़ी बूटियों के प्रयोग द्वारा चिकन अनुप्रयोग पकाने हेतु कोई नई पाक विधि लिखिए। मतलब जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करके चिकन पकाने की आपको नई विधि लिखनी है, तो यह कथन भी सत्य नहीं है। फिर है, निर्धारित कीजिए कि दिए गए मापकों विश्लेषण में से कौन सा मापक आपको उत्तम परिमाणों को पाने में सर्वाधिक प्रवृत्त कर सकता है। मतलब आपको यह बताना है कि दिए गए जो मापक हैं, ठीक है, जिससे आप किसी चीज को मापते हो, तो जो दिए गए मापक हैं उसमें से सबसे उत्तम परिमाण आपको कौन दे सकता है, यह आपको बताना है। तो यह आपका सही से परिभाषित करता है, इसीलिए यह विकल्प सही है। निर्धारित कीजिए कि दिए गए मापकों विश्लेषण में से कौन सा मापक आपको उत्तम परिमाणों को पाने में सर्वाधिक प्रवृत्त कर सकता है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।